तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में वैकेंसी निकाली गई है रविन ग्रुप में, जिसमें सिविल इंजीनियर्स के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और जिन्हें नहीं पता मैं बता दूं कि रविन ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है जो पावर और एनर्जी सेक्टर में काम करता है और बहुत ही बड़े हिस्से पे ये काम करता है। तो फिलहाल के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है वो सिविल इंजीनियर्स के लिए निकाली गई है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि मैं आपको बता सकूं कि जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है और एक्सपीरियंस क्या रहेगा यहाँ पे और कौन-कौन इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए वीडियो को आपको एंड तक देखना होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और गूगल पे जाकर आपको यहाँ पे Ravin group R A V I N group search करना है। जैसे सर्च करोगे सबसे ऊपर इनके वेबसाइट आ जाएंगे रविन ग्रुप। आप यहाँ पे डायरेक्ट करियर ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, वरना चाहे तो आप रविन ग्रुप ये जो लिखा हुआ है इस पे क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आप उनके ऑफिशियल इस वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए ऊपर करियर का ऑप्शन है और ये करियर ऑप्शन पे जैसे ही आप कर्सर को ले जाते हो ये ड्रॉप डाउन लिस्ट नीचे आ जाता है। यहाँ पे देखिए वैकेंसी इन रेविन लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए दो चीज की वैकेंसी है, vacancies in cable and vertical, vacancies in solar vertical. तो आपको वैकेंसीज इन केबल वर्टिकल्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना, आप देखना यहाँ पे इसको स्क्रॉल डाउन करना और नीचे आपका आ जाएगा एफ और जी नंबर। एफ है आपका प्रोजेक्ट site engineer के लिए और एक है जी जो प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट में आपको मिलेगा civil engineer के लिए। तो ये site engineer और civil engineer ये दोनों ही civil engineering के लिए ही है। तो पहले मैं आपको बताता हूं प्रोजेक्ट वाला जो कि है site engineer के लिए। तो इस पे चलिए क्लिक करके आपको बताता हूं। तो इसका जो जॉब कोड है वो है O P S zero one. Job code हमेशा याद रखिएगा जब भी आप इसको अप्लाई करते हो। तो क्वालिफिकेशन यहाँ पे रखा गया है आपका इंजीनियरिंग ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी डिपार्टमेंट में। तो स्पेशली अगर आप civil engineer हो तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा। और एक्सपीरियंस यहाँ पे कितना रखा गया है, दो से तीन साल का। तो मिनिमम एक्सपीरियंस आपका दो साल होना चाहिए, ठीक है। वर्क लोकेशन ये मुंबई में रहेगा। अब चलिए जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में जान लेते हैं। तो मैंने इसे पढ़ा है, मैं आपको समझा देता हूं। जो भी हाई वोल्टेज टावर होते हैं या कोई भी इलेक्ट्रिकल का जो पैनल होता है, ट्रांसफार्मर होता है, वो सब जो कमीशनिंग होता है या कोई भी इलेक्ट्रिकल वर्क से रिलेटेड जो इंस्पेक्शन होते हैं, उन सब के लिए जो भी फाउंडेशन वगैरह बनता है या जो बेस वगैरह बनता है वो सब आपको यहाँ पे बनवाना पड़ेगा। तो इसके लिए civil engineer की ही जरूरत है। उसके बाद डे टू डे जो मैनेजमेंट होती है साइट पे उसका भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको मिलने वाला है, वो भी आपको देखना होगा। डे टू डे जो वर्कर काम करते हैं उसको मॉनिटरिंग करना होगा। सब कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टर हो गया उनको भी मैनेज आपको करना होगा। और जो भी इशू आती है आपको क्लाइंट से बात करके उसको रिजॉल्व करना होगा। उसके बाद आपको प्लानिंग वर्क पे भी यहाँ पे ध्यान देना है। आपको जो भी काम दिया जाएगा उसको आपको प्लान करना है सही तरीके से और डिस्ट्रीब्यूट करना होगा वो सारा काम, ताकि वो जो काम आपको दिया गया है वो अच्छे तरीके से टाइम पे कंप्लीट हो सके। और उस काम को कंप्लीट करने के लिए आपको टाइम स्केल, बजट और स्पेसिफिकेशन एज पर ड्राइंग ये सारा चीज ध्यान में रखना है और उसके अकॉर्डिंग ही आपको काम करवाना होगा।
और काम के दौरान हो सकता है आपको एक साइड से दूसरे साइड विजिट करना पड़े, उसके लिए ट्रैवलिंग करनी पड़ सकती है। तो ये सब आपके लिए था जॉब डिस्क्रिप्शन। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे कुछ स्किल की रिक्वायरमेंट है, जैसे हो गया आपको साइट मैनेजमेंट का, मैनेज करना आना चाहिए आपको पीपल को, उसके बाद आपका कम्युनिकेशन स्किल जो है वो अच्छा होना चाहिए और कोऑर्डिनेशन स्किल तो अच्छा होना ही होगा। जब ये सारा चीज आपके अंदर रहेगा और आपके पास एक्सपीरियंस दो साल का मिनिमम है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करते हो आपके सामने ये मैंडेटरी फील्ड्स वाला फॉर्म खुल जाएगा। आपको ये सारा भर के क्या करना है, अपने सीवी वगैरह को, फोटोग्राफ, रेज्यूम जितना भी है वो सारा यहाँ पे अटैच करके आपको भेज देना है और लास्ट में यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। ऐसे कर देने से आपका जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो वो पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर दोगे। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे प्रोजेक्ट civil engineer. इस पे जैसे आप क्लिक करते हो तो ये देखिए इसका जो जॉब कोड है वो OPS zero two है। और अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए BE BTech in civil. Civil में आपका बीई या बीटेक होना चाहिए, डिप्लोमा वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए मिनिमम तीन साल का और आपको स्टैट प्रो ऑटोकैड सॉफ्टवेयर यूज करना आता है तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। वर्क लोकेशन मुंबई है और स्किल रिक्वायरमेंट जो ऊपर था वो सारा चीज आपको होना चाहिए जो मैं अभी आपको कुछ देर पहले बताया हूं। तो इसके लिए भी अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है, जो फॉर्म खुलेगा उसको भर के आपको अप्लाई करके भेज देना है, अपने रिज्यूम वगैरह को सबको अपडेट करके यहाँ पे भेज देना है, ठीक है, और सबमिट कर देना है। इस तरीके से उन लोग शॉर्टलिस्ट करेंगे, जिनका से भी उनके अकॉर्डिंग सही लगेगा वो उनको कांटेक्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से रेविन ग्रुप में सिविल इंजीनियर्स के लिए ये दो वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हो तो इसको अप्लाई जरूर कीजिएगा और अगर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो तो उनको शेयर जरूर कर दीजिएगा जो इसके लिए एलिजिबल है। तो देर मत कीजिए और इसको उन लोगों तक जरूर शेयर कीजिए जो इसके लिए एलिजिबल है और एक अच्छा काम करने में आप सहयोग दीजिए। आज के वीडियो में इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ नया लेके आऊंगा आप लोगों के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।